Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। एक अच्छी और बड़ी खबर आई है Himachal Pradesh में जो पुलिस की भर्ती है, देखिए उसके ऊपर एक नोटिफिकेशन आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे। तो आपको कुछ ही दिनों में Himachal Pradesh में 1226 कांस्टेबल के पदों पर भर्ती देखने को मिलेगी, जिसमें जो मेल कांस्टेबल है 870 रहेंगे और फीमेल की भी आप यहाँ पे देख रहे होंगे दो सौ बानवे वैकेंसीज है। साथ में हम बात करें तो कांस्टेबल ड्राइवर के भी सत्तावन पद भरे जाएंगे। तो ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुनहरा विकल्प है Himachal Pradesh में। जैसा कि आपको ज्ञात है कि कई बार ऐसा भी होता है कि दो तीन तीन वर्ष विद्यार्थियों को इंतज़ार ही करना पड़ता है पुलिस की भर्ती के लिए। लेकिन पिछले समय आपने देखा था जो पुलिस की भर्ती हुई थी, काफ़ी लंबे समय के बाद वो भर्ती हुई थी। तो देखिए उसके लिए बहुत से विद्यार्थियों ने एक लंबा इंतज़ार किया था कि उसके लिए दिन दिन एक एक दिन का उन्होंने इंतज़ार किया था, एक एक दिन के लिए वो लड़ते थे कि आखिर कब पुलिस कांस्टेबल की भर्ती होगी। लेकिन इस बार यदि आप देख रहे होंगे तो ये नोटिफिकेशन देखिए शीघ्र ही आपको देखने को मिल सकती है। तो अब आपको अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना होगा, अपनी रूपरेखा बनाइएगा। जो पिछली बार के कैंडिडेट्स हैं जिनकी कुछ गलतियां रही होगी जिसकी वजह से उनका नहीं हो पाया है, तो उनके लिए एक बहुत ही सुनहरा अवसर Himachal Pradesh में आने वाला है। और आप यहाँ पर देख रहे होंगे बिल्कुल लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, तेईस पाँच दो हज़ार तेईस को देखिए, Head of the police office including director F S L Junga in H P with the request to supply the above information as asked by the government of Himachal Pradesh. तो देखिए इसके ऊपर काम अब शुरू हो चुका है। तो ये प्रपोजल है अभी देखिए, लेकिन इसको स्वीकृति मिलना स्वाभाविक है क्योंकि आपको ज्ञात होगा Himachal Pradesh में जितनी भी जो शांति प्रक्रियाएं हैं या Himachal Pradesh को एक सुरक्षित बनाने का जो काम है वो इन्हीं कांस्टेबल्स के द्वारा किया जाता है। तो आपको आने वाले कुछ समय में वैकेंसीज देखने को मिल सकती है। लेकिन जैसा कि आपको ज्ञात है कि इसके लिए मेरिट एक बहुत ही ज़्यादा मेरिट इसके लिए जाती है, तो अब आपको अपनी तैयारी को बहुत ही तेज़ करना होगा। हम आपको बता दें Elite Study Team के द्वारा इस परीक्षा के लिए एक बहुत ही बेहतरीन किताब बनाई है। यदि आप उस किताब को पढ़ते हैं, क्योंकि देखिए किसी भी किताब को पढ़ने से पहले आपको क्या करना है, ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण बात हम आपको बता रहे हैं। आपको उस परीक्षा के ओल्ड क्वेश्चन पेपर पढ़ने होते हैं, प्रीवियस पेपर आपको इसलिए पढ़ने होते हैं क्योंकि इन प्रीवियस पेपर से हमें पता चलता है परीक्षा का स्तर क्या है, सिलेबस क्या है, एग्जामिनर किस तरह के प्रश्न पूछ रहा है। उसके बाद यदि आपको उसी सिलेबस के अनुरूप या दो तीन वर्षों में एग्जामिनेशन में कितना वेरिएशन रहा है उसी के आधार पे यदि आपको एक गाइडलाइन मिल जाए और उस आगे आपको किताब की जो अध्ययन सामग्री है उन्हीं क्वेश्चन पेपर को देखते हुए यदि किसने बनाई हो तो वो आपके लिए आपकी जो सफलता के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है। तो Elite Study का जो एडिटोरियल टीम है वो इसी ही मेन मुद्दे पे काम करता है। पहले प्रीवियस पेपर को पढ़ते हैं, उसके बाद उनको सॉल्व करते हैं, उसके बाद सिलेबस निकालते हैं और उस सिलेबस और क्वेश्चन पेपर के स्टैंडर्ड के हिसाब से किताब की जो सिलेबस है, जो उसकी आगे की अध्ययन सामग्री है, उसे डिज़ाइन किया जाता है। और विशेष तौर पे एक बहुत ही यूनिक चीज़ आपको Elite Study की बुक्स में मिलेगी, उसमें हमारी टीम आपको ऐसे एमसीक्यू भी लेकर आती है जो कि ट्रेंडिंग एमसीक्यू होते हैं, बार बार रिपीट होते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे उदाहरण दूँ, जब आरटीआई एक्ट 2005 में बना था तो इतना ट्रेंडिंग क्वेश्चन था कि हर एग्जाम में पूछा जाता था। जैसे वर्तमान समय में हम बात करें तो आपसे निश्चित तौर पे Himachal Pradesh की सरकार से एक प्रश्न पूछा ही जाएगा। जैसे हाल ही में आप देख रहे होंगे शिमला में एमसी के इलेक्शन हुए हैं तो उसमें कितनी सीट्स है, Himachal Pradesh में टोटल कितनी आ, नगर निगम है, ये आपसे पूछा जा सकता है। या थोड़ा डीप एग्जामिनर चला जाए तो आपसे पूछ लेता है कि जो नगर निगम शिमला में चुनाव हो उसमें फीमेल्स की कितनी सीट्स आई है। ये सारी चीज़ें आपको पकड़नी है। Himachal Pradesh गवर्नमेंट में आ, किस चीज़ को, जैसे कितने मिनिस्टर्स वहाँ पे बनाए गए हैं, ये कुछ ऐसे विषय होते हैं जो कि ट्रेंडिंग में है। यहाँ से तो आपको प्रश्न निश्चित तौर पे देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो Elite Study Team इस तरह के विजन ओरिएंटेड प्रश्न भी तैयार करती है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस किताब पे जाइएगा, उस किताब को आप रिव्यू कीजिएगा, उस किताब के साथ में आप आगे बढ़िएगा, निश्चित तौर पे आपको हेल्प मिलेगी। उसके बाद हमारी टीम आपको सुजेस्ट करती है, 10 एमसीक्यू बनाए जाते हैं हमारी टीम के द्वारा, एमसीक्यू क्वेश्चन के सेट बनाए जाते हैं जिस तरह के इसमें पेपर पूछा जाता है। और इस बार हमारी टीम ने देखिए पिछले 5 वर्षों के क्वेश्चन पेपर भी इस Himachal Pradesh पुलिस भर्ती परीक्षा के लिए अलग से निकाला है। तो आपको एक बुक और ये 10 क्वेश्चन पेपर आपको अभी ऐसे पढ़ने शुरू कर देने हैं, क्योंकि आपको बता दें परीक्षा के अंतिम दिनों में मॉक टेस्ट ही आपकी सफलता को निर्धारित करते हैं। तो आप इन्हें ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं या इस किताब का फोटो अपने नज़दीकी शॉपकीपर को दिखा करके भी आप इस किताब को अपने शॉपकीपर के माध्यम से भी प्राप्त कर सकते हैं। और बस आप जुट जाइएगा, नियमित रूप से आप मेहनत करना शुरू कर दीजिएगा। और सिंपली हम आपको बता दें, Elite Study co dot in एक ऐसी वेबसाइट है जिस वेबसाइट पे आप कोचिंग के ऊपर हज़ारों रुपए खर्च जो आप कर रहे हैं उन्हें आप बचा सकते हैं। कुछ किताबों के साथ में अपनी तैयारी को आप आगे बढ़ा सकते हैं। बहुत ही उत्कृष्ट किताबें आपको इस प्लेटफॉर्म पर मिलती है और ये किताबें ऐसे अध्यापकों के द्वारा बनाई गई है जिन्होंने खुद इस तरह की परीक्षाएं क्वालिफाई की है। तो आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.